Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम Nifty 50 और बैंक Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 50 और बैंक Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप Nifty 50 या बैंक Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको Nifty और बैंक Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूँ उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूँ। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है Nifty 50, बैंक Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
दोस्तों शुरुआत करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। इंडिया विक्स 24.55 पे काम कर रहा है और जिस चीज़ का थोड़ा सा डर था और जिस चीज़ के बारे में हमने कल वीडियो में बात भी किया हुआ था कि कहीं 24 का लेवल टूटे ना, सो इंडिया विक्स 24 के ऊपर जाते हुए नजर आया, सेटल होते हुए नजर आ रहा है और मीनवाइल बीच में दिन भर में एक बार 26 के ऊपर का भी लेवल दिखा चुका है। डेफिनेटली जिस तरह का ट्रेंड चल रहा है इंडिया विक्स के अंदर में, उसी तरह से मार्केट में पैनिक भी देखने को मिल रहा है, मार्केट में फॉल भी देखने को हमें मिल रहा है। Nifty 11,647 के ऊपर में काम कर रहा है एंड बैंक Nifty 24,000 के नीचे फिसल के बंद हुआ है 23,900 पे। सो पॉइंट वाइज अगर देखें 95 बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, that is okay in Nifty. And even bank Nifty में भी देखें 191 पॉइंट बहुत बड़ी चीज़ नहीं, 200 पॉइंट का उतार चढ़ाव चलता रहता है। लेकिन ये चार्ट के ऊपर में क्या पैटर्न बना रहे हैं, कौन से लेबल्स को इन्होंने तोड़ा हुआ है, जो लेबल्स बने हुए हैं या जिस पे क्लोजिंग हमने दी है, क्या इसमें कुछ रिकवरी हुई है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे चार्ट के ऊपर में। लेकिन पहले देख लेते हैं कि हमने आज दिन में ट्रेड कौन सा इनिशिएट किया था। सो, दोस्तों पहले ट्रेड के बारे में बात करेंगे जो कि 29 अक्टूबर को हमने लिया हुआ था। ये पोजिशनल ट्रेड था। जिस तरह से मार्केट के अंदर में, जिस तरह से ना डाउ फ्यूचर्स वगैरह के अंदर में फॉल हो रहा था, एक्सपेक्टेड था कि बैंक Nifty भी गिरेगा। थर्सडे के दिन में एक्सपेक्टेड था, लेकिन थर्सडे के अंदर गिरा नहीं, एक्सपायरी थी, मैनेज कर लिया गया। लेकिन 649 पे हमने इसे बाय किया हुआ था, 730 के अंदर में हमने इसे फ्राइडे के दिन में स्क्वायर ऑफ किया, लगभग 12.48% का प्रॉफिट यहाँ पे हुआ। तो this was recommended, not recommended exactly, share किया गया था एट द मनी बाय करने के लिए। इसके अलावा दो स्ट्रैटेजी बैंक Nifty में हमारे अभी भी ओपन है और जिसके अंदर में एक्सपेक्टेड है कि डेफिनेटली एक्सपायरी तक लेके जाएंगे, एक ट्यूसडे तक स्क्वायर ऑफ किया जाएगा। सो बेसिकली अगर आप हमारे प्लेटिनम मेंबर्स हैं तो आपको ये सारे जो ट्रेड्स हैं, ये ट्रेड्स आपको आपके मोबाइल पे मिल रहे होंगे, व्हाट्सएप पे मिल रहे होंगे। और अगर नहीं मिल रहे हैं तो आप 8291802926 के ऊपर में कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे व्हाट्सएप करके डिटेल्स ले सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि आने वाले वीक के अंदर में, ये वीक जो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यूएस इलेक्शंस भी होने वाले हैं, तो ये जो वीक है उस वीक के अंदर में इंडेक्स किस तरह से काम करता हुआ नजर आ सकता है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nifty के बारे में। बैंक Nifty का व्यू थोड़ी ही देर में आपको मिल जाएगा, ऊपर कार्ड पे आप क्लिक करके बैंक Nifty का व्यू भी देख सकते हैं। चलिए डिस्कस कर लेते हैं Nifty के बारे में। सो, दोस्तों अगर आप यहाँ पे एक देखेंगे तो क्लियर कट आपको इस लेवल के आसपास में 11,750 के लेवल के आसपास में आपको रेजिस्टेंस क्लियर कट देखने को मिल रहा है। ट्वेंटी नाइन्थ को भी वो रेजिस्टेंस देखने को मिला था, थर्टीएथ को भी वो रेजिस्टेंस देखने को मिला था। इनफैक्ट उस रेजिस्टेंस को क्रॉस करने की कोशिश एक घंटे तक हुई पर हुआ नहीं, फॉल हुआ एंड उसके बाद में थोड़ी सी रैली देखने को मिली। क्या मैं इसे रैली बोलूं? नहीं, ये रैली नहीं है, ये बेसिकली रिकवरी हुई थोड़ी सी नीचे के लेवल से। इंपॉर्टेंट था रिकवरी होना क्योंकि जिस तरह का फॉल हमने थर्सडे को देखा था वैसा फॉल हमें फ्राइडे को देखने को मिला यहाँ पे। और रिकवरी होने का मतलब ये हुआ कि बाइंग इंटरेस्ट भी नीचे से जागता हुआ नजर आया हुआ है। सो, अगर आप देखेंगे ये लेवल के ऊपर ऑलरेडी हमने डिस्कस किया था कि आपको रेजिस्टेंस मिल सकता है और नीचे की तरफ इन लेवल्स पे आपको सपोर्ट मिल सकता है। डेफिनेटली हमने मल्टी लेवल्स तोड़े, यहाँ पे बहुत सारे लेवल्स तोड़ के हम नीचे की तरफ गए, बट अब ऊपर आने की बारी नजर आ रही है। और जिस तरह का पोजिशन आपको दिखाई देगा कहाँ पे, डेली कैंडल स्टिक्स के अंदर में, डेली चार्ट के अंदर में, वो सिंपली आपको स्पिनिंग टॉप इंडिकेट करता है। स्पिनिंग टॉप का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे बायर्स और सेलर्स दोनों के अंदर में फिलहाल किसी भी मतलब किसी भी तरफ का पड़ला भारी नहीं है अभी तक, यानी कोई भी ना ही बायर्स एग्रेसिव हो पा रहे हैं ना ही सेलर्स एग्रेसिव हो पा रहे हैं और वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि मार्केट किस तरफ जा सकता है। इनफैक्ट आप देखिए तो हमने हाई भी लगभग लगभग थर्सडे के आसपास का बनाया, लो काफी नीचे बनाया हुआ है। हमने 11,500 11,532 टच करके हम ऊपर की तरफ आए हुए हैं। ऊपर की तरफ आए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं ये बोलूँगा। सो let's say क्या हो सकता है आने वाले दिनों में, क्या हो सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके लिए दो लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट लेवल आपके लिए ये एंड सेकंड लेवल आपके लिए ये। तो ऊपर की तरफ आप कभी भी जब भी लॉन्ग अगर आप करना है 11,750 जैसा मैंने आपको 15 मिनट्स के चार्ट पे दिखाया, 11,750 एक इंपॉर्टेंट लेवल का काम कर रहा है। जब तक 11,750 क्रॉस करके क्लोज नहीं होता है, लॉन्ग पोजीशन कैरी फॉरवर्ड नहीं करना चाहिए, लॉन्ग पोजीशन नहीं बना के ओवरनाइट नहीं रखना चाहिए। दिन भर में कर सकते हैं क्या? यस, दिन भर में इंट्राडे के लिए किया जा सकता है, 20 40 50 पॉइंट के लिए किया जा सकता है, लेकिन 11,750 के आसपास में एक्सपेक्टेड है कि हमें एक बार फिर से रेजिस्टेंस मिल सकता है। नीचे की तरफ 11,550 के आसपास में मिले तो बाय इनिशिएट करना चाहिए। हमने क्लोजिंग कहाँ दी है? क्लोजिंग हमने इसके एग्जैक्टली बीच में दी है, 11,645 के बीच में दी है। Let's say कि मंडे के दिन में मार्केट गैप डाउन या गैप अप ओपन हो, अगर गैप अप ओपन होता है 11,700 के आसपास में ओपन होता है, we need to wait, don't jump into the market. अगर आप मार्केट में जंप करेंगे ट्रैप होने के पूरे चांसेस बनेंगे। वेट करिए, 11,750 के आसपास में आप सेल इनिशिएट कर सकते हैं विद 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस। और अगर मार्केट नीचे की तरफ आता है 11,600 के आसपास में ओपन होता है तो 11,550 के जितना नजदीक आप खरीदेंगे उतना फायदा है। स्टॉप लॉस 11,530 का लगा के काम किया जा सकता है Nifty के अंदर में, क्योंकि अभी ये इसी रेंज के अंदर में काम कर रहा है, स्पिनिंग टॉप बना रहा है। इसके लिए किसी भी तरह का ट्रेंड अभी डिसाइड नहीं है कि मार्केट किस तरफ जा सकता है, ना ही आपको आरएसआई में कोई डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है। सिर्फ एक इंपॉर्टेंट चीज जो देखने को मिल रही है, let me discuss about it, मैं आपको दिखा देता हूँ जो एक इंपॉर्टेंट चीज देखने को मिल रही है। एंड मैं बात कर रहा हूँ बोलिंगर बैंड की। So let me show you Bollinger band में क्या इंडिकेशन मिल रहा है। ये देखिए बोलिंगर बैंड में आप देखेंगे तो आपको स्क्वीज होता हुआ नजर आ रहा है। बोलिंगर बैंड नीचे की तरफ हमने सपोर्ट लिया है, ऊपर की तरफ 11,800 के आसपास में बोलिंगर बैंड थोड़ा रेजिस्टेंस दिखा रहा है। बट ये जब स्क्वीज होता है, जिस तरह से अभी फिलहाल यूएस इलेक्शन का इफेक्ट दिख रहा है, जब ये स्क्वीज होता है तो उस टाइम पे एक बड़ी मूवमेंट आने के चांसेस बनते हैं। या अगर हम किसी आइदर साइड ब्रेकआउट करें, आइदर साइड ये लेबल्स को, वॉल को तोड़ के हम बाहर की तरफ जाएं, तो एक बार बड़ी मूवमेंट आने का चांसेस बनता है। सो, फिलहाल क्या करना है, फिलहाल इंट्राडे काम करना है, कैरी फॉरवर्ड नहीं करना है। अगर आप सीजन प्लेयर नहीं हो, अगर आप सीजन you know trader नहीं हो, स्क्रीन के ऊपर में नहीं बैठते हो तो बात कर लेते हैं किस तरह से Nifty ना Option Chain के ऊपर में इंडिकेशन दे रहा है। <clears throat> Option chain, let's have the best view first of all. So option chain के बारे में बात करें, 11,650 के आसपास में हमने क्लोजिंग दी है, बट I don't consider 50 वाला जो मल्टीपल्स होता है मैं उन्हें कंसीडर नहीं करता हूं, तो 11,600 I will take as at the money. Now look at the position, पंद्रह हज़ार आठ सौ नब्बे, fifteen thousand eight ninety lots का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर बात करें 22,374 इंपॉर्टेंट है, 11,700 पे आपको 22,374 का ओपन इंटरेस्ट एंड 12,000 के ऊपर में आपको 28,700 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। नीचे की तरफ देखेंगे तो येस आपको 31,474 का ओपन इंटरेस्ट 12,500 पे भी देखने को मिलेगा। मैक्सिमम राइटिंग हुई है कॉल साइड में, मैक्सिमम राइटिंग की गई है, यानी राइटर्स एक्टिव नजर आए हुए हैं कॉल्स के अंदर में, कॉल राइटिंग हुई है। ये एक रीजन था जिसकी वजह से हम ऊपर से नीचे की तरफ आए, 11,750 के लेवल के आसपास से हम सीधा नीचे गिरते हुए नजर आए हुए हैं। So callers active, call call writers active है, इसके लिए आपको मैक्सिमम एक्टिवेशन, मैक्सिमम एक्टिविटी आपको इस साइड ही देखने को मिलेगी। और आप देखेंगे 9,355 का ओपन इंटरेस्ट एडिशन, 9,463 का open interest addition and 12,931 lot की राइटिंग 12,000 पे देखने को मिल रही है, जो क्लियरली इंडिकेट करता है कि 12,000 अभी भी बहुत बड़ा वॉल है, बहुत बड़ा रेजिस्टेंस Nifty के लिए बना हुआ है। पुट साइड देखेंगे, पुट साइड में क्या ऐसे ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहे हैं हमें? नहीं, ऐसे ओपन इंटरेस्ट देखने को बिल्कुल नहीं मिल रहे हैं। 14,000 है, 15,000 देखने को मिल रहा है, 19,000 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है एंड 20,000 का ओपन इंटरेस्ट 11,000 पे देखने को मिल रहा है। आप एट द मनी के पास में 11,700 कॉल में 22,000 का राइटिंग है एंड 20,000 का राइटिंग आपको 11,600 पे देखने को मिल रहा है। Then close to 20,000 open interest 11,500 पे। डेफिनेटली लेबल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर मैं रेंज के बारे में बात करूं तो जो छोटा रेंज फिलहाल समझ में आ रहा है वो 11,500 से 11,700 आपको लग रहा है, आपको नजर आएगा कहां पे, आपको नजर आएगा Option Chain के ऊपर में। ऊपर के लेवल्स आ सकते हैं क्या? पॉसिबल है। And that's the only reason I said 11,700 के पास में आप अगर टिकते हैं, वहां पे एक राइटिंग करना बनता है, वहां पे या तो सेल करना बनता है, और 11,500 के पास में आपको लॉन्ग क्रिएट करना एक बार बनता है। स्टॉप लॉस लगा के काम करना पड़ेगा क्योंकि न्यूज़ बेस्ड मार्केट फिलहाल होने वाला है इस हफ्ते के अंदर में। सो आपको आइदर साइड मूवमेंट भी फटाफट देखने को मिल सकते हैं। आईवीज के ऊपर में भी ध्यान रखना है। अगर आईवीज आपको यहाँ पे 30 प्लस मिलते हैं Nifty के ऊपर में, अभी यहाँ पे 35, जस्ट होल्ड ऑन, ओके 22 चल रहा है। अगर आईवीज आपको 30 प्लस मिलते हैं तो ट्रेड नहीं करना है, बाय साइड में बिल्कुल नहीं जाना है, नहीं तो ट्रैप होते हुए नजर आ सकते हैं। छोटे रेंज की बात कर लें, ये हो गया 11,500, 700 एंड बड़े रेंज की अगर बात करें तो बड़ा रेंज भी आपको 11,500 के पास से 12,000 का रेंज नजर आएगा, यहाँ पे दिखाता नजर आ रहा है। सो दोस्तों ये बात हो गई Nifty के बारे में। होप आपको Nifty का व्यू पसंद आया रहेगा। इनकेस अगर आपका कोई सुझाव है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, so that we can improve our self. Thank you very much for subscribing our channel and thank you very much for being with us as a platinum member. Hope आप उस बेनिफिट को एंजॉय भी कर रहे होंगे एंड होप आने वाला वीक आपके लिए जोरदार हो, आपकी दिवाली बहुत बढ़िया जाए। Thank you very much for watching this video. Bye bye.